अक्सर ऐसा होता है कि जब नमकीन vermicelli यानी सेवई बनाते हैं तो खिली खिली नहीं बनती, कभी गीली होकर चिपक जाती है, नहीं तो सूखी बनती है। आज हम जिस तरह से vermicelli तैयार करेंगे उसमें हमारी एक एक vermicelli अलग अलग होगी, यानी खिली खिली बनेगी। इस सेवई को तैयार करने के लिए हम बहुत ही कम मसालों का यूज़ करेंगे और बहुत ही कम सब्जियां डालेंगे। तो चलिए हम और आप मिलकर इसे बनाते हैं। आप मेरे साथ हैं Cook with Deepali में। इस सेवई में डालने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं जिसको मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आप अपनी मनपसंद कोई भी सब्जी को छोटा-छोटा करके इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च, टमाटर, मटर, प्याज को यूज़ किया है। एक नींबू का रस और दो हरी मिर्च को बारीक काट कर ले लिया है। एक कटोरी मैंने vermicelli ली है, ये रोस्टेड है, आपके पास जो भी हो उसको ले सकते हैं। ये मैंने मोटी वाली सेवई ली है, आप भी इसी तरह से सेवई लें, इससे नमकीन सेवई बहुत अच्छी बनती है। एक भगोने में हमें पानी ले लेना है। गैस ऑन करके पानी में बॉयल लाना है। जब बॉयल आ जाए तब इसमें इस vermicelli को डाल देते हैं। अब इसे हम चम्मच से चला लेते हैं। इस पानी में हमें आधा चम्मच नमक भी डालना है। नमक डालकर इसे एक बार फिर से चला लेते हैं। सेवई को अब हमें बॉईल कर लेना है। ये देखिए सेवई बॉईल हो चुकी है। अब गैस को बंद कर देते हैं। इसे छन्नी में डालकर इसका पानी अलग कर देते हैं। अब इस सेवई के ऊपर नॉर्मल पानी डाल देते हैं, जिससे कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा। जब सेवई का पूरा पानी निकल जाए तब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी सेवई चिपकी नहीं है, एक एक सेवई अलग है। अब कढ़ाई में दो टेबल स्पून तेल को डालकर गर्म कर लेते हैं। अगर आप vermicelli में मूंगफली के दाने डालना चाहते हैं तो इस समय मूंगफली के दाने डालकर इसे रोस्ट कर लें और फिर दानों को निकाल लें। हम यहाँ पर बिना मूंगफली के vermicelli तैयार कर रहे हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें आधा छोटी चम्मच सरसों के दाने डाल देते हैं। जब ये तड़कने लगे तब इसमें सात आठ करी पत्ते को डाल देना है। अब इसमें कटे हुए प्याज को डाल देंगे। इनको चलाकर हमें सॉफ्ट करना है, प्याज का कलर चेंज नहीं करना है। जब चलाते हुए प्याज सॉफ्ट हो जाए तब इसमें कटे हुए टमाटर, शिमला मिर्च, मटर और हरी मिर्च को डालकर चला लेना है। ये सब्जियां जल्दी से हल्की सी सॉफ्ट हो जाएं, इसके लिए सब्जी के हिसाब से इसमें नमक को डाल देते हैं। अब इसमें आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर को डाल देते हैं। इसको मिक्स कर लेंगे। अब दो तीन मिनट के लिए बिना पानी डाले धीमी आंच पर इसे ढककर बनने देते हैं, जिससे मटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगी और सब्जियां भी हल्की सी पक जाएंगी। ये देखिए सब्जियां हल्की सी नरम हो गई हैं और मटर भी पक चुकी है।
इसमें अब हम नींबू का रस डाल देते हैं। उबली हुई vermicelli को भी इसमें डाल देते हैं। इनको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अब vermicelli के हिसाब से थोड़ा सा नमक डाल देंगे, क्योंकि पहले जो नमक डाला था सब्जियों के हिसाब से डाला था। अब अच्छे से vermicelli और सब्जियों को मिक्स कर लेना है। ये देखिए कितनी बढ़िया vermicelli खिली खिली बनकर तैयार हुई है। अब इसमें हम बारीक कटी हुई हरी धनिया को डाल देते हैं। मूंगफली के दानों को भी इसी समय आप डाल सकते हैं। इनको हम एक बार फिर से चलाकर मिक्स कर लेंगे। अब गैस को बंद करके इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। ये लीजिए खिली खिली namkeen vermicelli. इसे आप बच्चों के टिफ़िन में दें या फिर आप इसको ब्रेकफास्ट के लिए तैयार करें। बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी जब आप इसे खाएंगे। इस vermicelli को हमने बहुत ही कम सामान से और बहुत ही कम मसालों से तैयार किया है, फिर भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा है। इसको खाकर आपको बाज़ार के नूडल्स भी फीके लगेंगे। अब आप भी इस तरह से खिली खिली और स्वादिष्ट vermicelli को घर पर ही बनाकर खाइए। जब इन vermicelli को आप अपने मेहमानों को सर्व करेंगे तो वो आपकी तारीफ़ करे बिना नहीं रह पाएंगे।